हेलो दोस्तों, नमस्कार, आप सभी का स्वागत है DrKtv पर। मैं हूं आपका दोस्त डॉक्टर kanhaiya, bikaner rajasthan से। दोस्तों, आज इस वीडियो के माध्यम से जिन लोगों के साथ में शिकायत रहती है कि सर हम अपने प्रेजेंट मोमेंट के साथ में कनेक्ट नहीं हो पाते, अपने वर्तमान के साथ में जुड़ नहीं पाते, तो हम वर्तमान के साथ में कैसे जुड़ें, एक ऐसी टेक्निक आप लोगों के साथ में शेयर कर रहा हूं। अगर हम अपने जीवन में इस टेक्निक को उतारते हैं तो हमारा जो वर्तमान है वो कभी हमसे दूर ना होगा, कभी हमसे डिसोशिएट ना होगा, खुद चलकर हमसे जुड़ेगा। क्या है ये टेक्निक, बहुत अच्छे समझिएगा दोस्तों। इस टेक्निक से पहले मैं आप लोगों को एक छोटी सी स्टोरी सुनाना चाहता हूं जो कि हम सब ने बचपन के अंदर बहुत अच्छे सुनी भी है। ये स्टोरी क्या है कि आप लोगों ने सुना होगा बचपन में कि एक लोमड़ी थी जिसको बहुत ज्यादा भूख लगी, तो भूख लगी तो वो अपने आसपास देखती तो उसको एक बगीचा दिखाई देता है फलों का, तो वो उस बगीचे में जाती है और वहां पर उसको बगीचे के अंदर खूब सारे अंगूर हैं वो लगे हुए दिखाई देते हैं। तो वो जो अंगूर हैं उसको बहुत ज़्यादा लजील लगते हैं, बहुत ही ज़्यादा रसीले लगते हैं। तो वो उन अंगूरों को पाने के लिए जंप करना शुरू होती है, कूदना शुरू होती है। अब वो एक बार कूदती है उसको अंगूर नहीं मिल पाते, दो बार कूदती है, तीन बार कूदती है, चार बार कूदती है। अब कूदने के बाद उसको अंगूर जब नहीं मिलते तो वो एक स्टेटमेंट बोलती है। क्या स्टेटमेंट बोलती है कि अंगूर खट्टे हैं। अब यहां पर उसने अंगूरों को टेस्ट नहीं किया, बट फिर भी वो क्या कह रही है, अंगूर खट्टे हैं। अच्छा, ये लाइन क्यों बोलनी पड़ रही है? ताकि वो अंगूरों से आराम से क्या बना ले, डिस्टेंस बना ले। अगर वो ये लाइन बोलती कि नहीं अंगूर मीठे हैं, तो मीठे हैं तो मैंने खाए क्यों नहीं? अच्छा, खाए नहीं, इसका मतलब मुझ में कुछ कमी है, अंगूर तो अपनी जगह सही है, मुझ में कुछ कमी है, इसीलिए मैं उसको क्या नहीं कर पा रही, खा नहीं पा रही। मतलब नहीं खाने का जो कारण है यहां पर कौन है, मैं खुद हूं, मेरी इनेबिलिटी की वजह से मैं क्या नहीं कर पा रही, खा नहीं पा रही। लेकिन जब ये लाइन बोल दी जाती है कि नहीं अंगूर खट्टे हैं, मतलब अंगूरों के कारण मैं उसको क्या नहीं कर रही, खा नहीं रही, तो अंगूरों से आराम से डिस्टेंस बन जाती है, अंगूरों से डिसोसिएशन है वो आराम से हो जाती है, फिर वो अपने रास्ते पे चल देती है, वो अंगूरों की तरफ नहीं आती। यहां पर एक चीज बहुत अच्छे समझिएगा कि जब अंगूरों के बारे में खराब बोला जाता है, खट्टा बोला जाता है, उनके बारे में कोई भी नेगेटिव कमेंट किया जाता है, तो उसके लिए ये आसान रहता है कि वो क्या कर लेती है, अंगूरों से डिस्टेंस बना लेती है। या यूं कह दें कि हम किसी भी चीज के बारे में अगर कुछ भी नेगेटिव बोल रहे होते हैं तो हम उस चीज से क्या बना लेते हैं, एक डिस्टेंस बना लेते हैं, एक दूरी बना लेते हैं। उसी तरह से अगर हम खुद के बारे में अपना जो सेल्फ है, जो आज मुझे जो कुछ भी मिला, ईश्वर ने जैसा, प्रकृति ने जैसा मुझे शरीर दिया, जैसी मुझे रूप रंग दिया, जैसा मेरा बॉडी का स्ट्रक्चर दिया, अगर मैं इस स्ट्रक्चर को लेके कुछ भी नेगेटिव बोलता हूं तो मेरा इस स्ट्रक्चर के साथ में क्या हो जाएगा, डिसोसिएशन हो जाएगा। अब डिसोसिएशन हो जाएगा तो मैं अपनी इस स्ट्रक्चर के साथ में हैप्पी फील ही नहीं कर पाऊंगा। क्यों? क्योंकि मैं इससे क्या हो गया, दूर हो गया। अगर मैं मेरे आसपास की जो भी चीजें मुझे मिली, जो भी मेरा प्रेजेंट है, इस प्रेजेंट के बारे में भी मैं कुछ भी नेगेटिव कमेंट करता रहता हूं, नेगेटिव बोलता रहूंगा, तो ये प्रेजेंट मोमेंट भी मुझसे जुड़ नहीं पाएगा। मैं इससे क्या हो जाऊंगा, दूर हो जाऊंगा। मैं मेरी फैमिली के अंदर रह रहा हूं, मैं फैमिली मेंबर्स के बारे में नेगेटिव कमेंट ही कर रहा हूं, उनके बारे में नेगेटिव नेगेटिव ही बोल रहा हूं, तो मैं उनके साथ में बिल्कुल भी एसोसिएट नहीं हो पाऊंगा। बहुत सारे लोग कहते हैं कि सर मैं मेरे परिवार वालों के साथ में जुड़ना तो चाहता हूं, लेकिन मुझे फीलिंग नहीं आती। वो फीलिंग कहां से आएगी जब हम उनके बारे में अपने दिमाग के अंदर जो ये नेगेटिव परसेप्शन रखेंगे तो हम उनके साथ में बिल्कुल भी एसोसिएट नहीं हो पाएंगे। जैसे मान लीजिए कि एक स्टूडेंट है, वो पढ़ाई कर रहा है और पढ़ते पढ़ते वो अपने आप को कुछ इस तरह के स्टेटमेंट भी दे रहा है कि नहीं मैं नहीं कर पाऊंगा, मुझसे नहीं हो पाएगा, ये पढ़ाई नहीं होगी, सब्जेक्ट बहुत टफ है, मैं नहीं कर पाऊंगा, मुझसे नहीं हो पाएगा। ये नेगेटिव अगर चीजें हम कंटिन्यूसली बोल रहे हैं तो ये जो नेगेटिव है, ये नेगेटिव हमें उस सब्जेक्ट के साथ में क्या नहीं करने देगा, जुड़ने नहीं देगा, उसके साथ में एसोसिएट नहीं होने देगा। तो अगर हमें एसोसिएट होना है अपने प्रेजेंट के साथ में, अपने वर्तमान के साथ में, खुद के साथ में, खुद के फ्यूचर के साथ में, खुद के प्रेजेंट के साथ में, खुद की फैमिली के साथ में, खुद का जो भी एनवायरनमेंट है उसके साथ में अगर मुझे जुड़ना है, तो मुझे उसके रिगार्डिंग जो मेरे स्टेटमेंट्स हैं उन स्टेटमेंट्स को मुझे क्या करना पड़ेगा, चेंज करना पड़ेगा, बदलना पड़ेगा। उस परसेप्शन को मुझे सही करना पड़ेगा जो परसेप्शन मुझे अपने आप से क्या कर देता है, दूर कर देता है। अच्छा, ये जो परसेप्शन ये किस तरह से सही होगा? बेसिकली ये जो परसेप्शन है ये किसके ऊपर डिपेंड करता है? ये डिपेंड करता है हमारे न्यूरल पैटर्न्स के ऊपर। जो हमारे ब्रेन के अंदर न्यूरल पैटर्न्स बने हुए हैं और ये पैटर्न्स हमारी पास्ट की लर्निंग से बनते हैं। जो बचपन से अब तक हमने जो भी हमारे जीवन में सीखा उसी लर्निंग के आधार पर हमारे दिमाग के अंदर क्या बने हुए हैं, पैटर्न्स बने हुए हैं। और यही पैटर्न्स हमारे परसेप्शन का फॉर्मेशन करते हैं। मतलब हमारे दिमाग के अंदर एक इंटरनल रियलिटी का फॉर्मेशन करते हैं। जो भी बाहर से इंफॉर्मेशन जा रही है वो हमारे दिमाग में क्या पैदा कर रही है, एक इंटरनल रियलिटी पैदा हो रही है। अगर जो भी इंफॉर्मेशन जा रही है उसकी इंटरनल रियलिटी अगर मेरे दिमाग के अंदर नेगेटिव बन रहा है, तो अगर खुद को लेके इंटरनल रियलिटी नेगेटिव है तो मैं खुद की पर्सनालिटी से खुश नहीं हो पाऊंगा, मुझे मजा नहीं आ पाएगा, मैं इससे क्या हो जाऊंगा, दूर हो जाऊंगा। एनवायरमेंट को लेकर नेगेटिव परसेप्शन है तो मैं एनवायरमेंट से दूर हो जाऊंगा। फैमिली मेंबर्स को लेकर नेगेटिव परसेप्शन तो मैं उनसे भी क्या हो जाऊंगा, दूर हो जाऊंगा। तो मुझे अगर खुद से एसोसिएट होना है, एनवायरमेंट के साथ में एसोसिएट होना है, अपनी फैमिली के साथ में, अपने वर्क के साथ में, अपनी जो भी ब्रांच है, अपना जो भी सब्जेक्ट है, उससे अगर मुझे एसोसिएट होना है, उससे अगर मुझे जुड़ना है, तो अपने इस नेगेटिव परसेप्शन को मुझे चेंज करना पड़ेगा।
इस नेगेटिव परसेप्शन को मुझे बदलना पड़ेगा। मुझे इस नेगेटिव परसेप्शन का जो रूट कॉज है, जो नेगेटिव पैटर्न्स है जो मेरे दिमाग के अंदर बने हुए हैं, उन पैटर्न्स को भी मुझे क्या करना पड़ेगा, सही करना पड़ेगा। अच्छा, इन पैटर्न्स को कैसे सही करेंगे? इसके लिए हमें कॉग्निटिव बिहेवियरल थेरेपी जो CBT है उसका रेगुलर प्रैक्टिस करने की जरूरत है। यहां पर CBT के प्रैक्टिस के अंदर क्या करते हैं कि जो भी हमारे दिमाग में थॉट आ रहा है हम उस थॉट को डिस्प्यूट करते हैं, उसको तोड़ते हैं, उसको ब्रेक करने की कोशिश करते हैं कि भाई ये जो थॉट सही है तो मेरे पास में एविडेंस क्या है, मेरे पास में प्रूफ क्या है। नहीं सर कभी उसने ऐसा कुछ किया था, क्या डेली ऐसा कुछ कर रहा है? नहीं डेली तो कुछ नहीं कर रहा सर, उस दिन किया था। तो वो एक दिन को हम क्या कर रहे हैं, हर दिन के ऊपर जनरलाइज कर रहे हैं। हमारे पास में एविडेंस क्या है, अपने आप को एविडेंस देना। जब एविडेंस नहीं है तो इसका मतलब मेरे दिमाग के अंदर ये जो भी थॉट्स आ रहे हैं ना, ये सारे के सारे क्या है, डिसफंक्शनल थॉट है, ये इमेजिनेशन है, ये कल्पनाएं हैं, ये रियलिटी नहीं है। जब हम कंटिन्यूअसली अपने इन थॉट्स को ब्रेक करते हैं तो हमारा जो नेगेटिव परसेप्शन है वो खत्म होने लग जाता है, नेगेटिव परसेप्शन है वो टूटने लगता है, नेगेटिव पैटर्न्स टूटने लगते हैं, तो हम हमारे वर्तमान के साथ में जुड़ने लग जाते हैं, एसोसिएट होने लग जाते हैं, खुद की पर्सनालिटी के साथ में एसोसिएट होने लग जाते हैं, अपने एनवायरमेंट के साथ में हम क्या होने लग जाते हैं, एसोसिएट होने लग जाते हैं, उनसे जुड़ने लग जाते हैं। तो दोस्तों अगर हमें जुड़ना है तो अपने इस नेगेटिव पैटर्न्स को हमें ब्रेक करना पड़ेगा, उसकी जगह पॉजिटिव पैटर्न इंस्टॉल करना पड़ेगा, जिसके लिए हमें CBT की रेगुलर प्रैक्टिस करने की जरूरत है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। नीचे कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताइएगा। और अब तक यदि आपने मेरे यूट्यूब चैनल DrKtv को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज उसे सब्सक्राइब करें ताकि मेरे नए वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। दोस्तों हम लोगों ने हमारे नेगेटिव पैटर्न्स को हम कैसे ब्रेक करें और उसकी जगह कैसे हम पॉजिटिव पैटर्न को इंस्टॉल करें ताकि हम हमारे खुद के साथ में, अपने एनवायरनमेंट के साथ में, अपनी फैमिली के साथ में, अपने वर्क के साथ में पूरी तरह से एसोसिएट हो पाए। इसके ऊपर एक स्टेप बाय स्टेप लर्निंग का CBT का पूरा कोर्स लॉन्च किया हुआ है, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है, जिसको आप अपने अंदर इंस्टॉल करके अपने नेगेटिव परसेप्शन को पूरी तरह से हटा सकते हैं, अपने नेगेटिव पैटर्न्स को पूरी तरह से हटा सकते हैं और अपने साथ में एक पूरा संबंध कायम कर सकते हैं, अपने वर्तमान के साथ में, अपनी फैमिली के साथ में, अपने वर्क के साथ में एक एसोसिएशन बिल्डअप कर सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, जय भारत।